Hello students, today we are going to study Maths chapter 8 of class first. Let's start. Chapter 8 Multiplication. Exercise 8.1 Fill in the blanks. खाली स्थान भरो। देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, five multiply seven equal to seven multiply, क्या फिल करेंगे यहाँ पर? फाइव। क्यों फिल करेंगे? देखो इक्वल के दोनों साइड हमको सेम करनी है। देखो फाइव सेवन जा कितने होते हैं? थर्टी फाइव। इधर क्या करेंगे? सेवन फाइव जा भी थर्टी फाइव होता है, तो इसलिए यहाँ क्या फिल किया हमने? फाइव। नेक्स्ट नाइन मल्टीप्लाई, यहाँ ब्लैंक्स है, आपको फिल करना है, आंसर क्या आना चाहिए? ज़ीरो। तो हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे? नाइन मल्टीप्लाई नाइन ज़ीरो जा करते हो ना आप, तो क्या आंसर क्या आता है? ज़ीरो। तो किसी नंबर को जब ज़ीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर क्या आता है? ज़ीरो आता है। ठीक है बेटा। Next seven multiply dash equal to seven. Seven को किससे मल्टीप्लाई करें कि आंसर सेवन आना चाहिए। तो आप करते हो, टेबल करते हो ना, सेवन वन जा सेवन करते हो, तो जिस नंबर, किसी भी नंबर को जब वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर सेम रहता है। तो बन गया ना सेवन वन जा सेवन। ठीक है, इसी तरह बेटा थर्टीन मल्टीप्लाई वन, जब किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर सेम, तो थर्टीन का थर्टीन आएगा। नेक्स्ट इसी तरह थ्री मल्टीप्लाई डैश, इसमें क्या फिल करोगे? इक्वल हो जाए दूसरी साइड, इक्वल के दूसरी साइड क्या है? नाइन मल्टीप्लाई थ्री, तो यहाँ क्या फिल कर देंगे? नाइन, तो दोनों साइड इक्वल होगी। थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, दोनों साइड इक्वल होगी। तो यहाँ हमने क्या फिल किया? नाइन। नेक्स्ट ज़ीरो फाइव जा, ज़ीरो को फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आंसर आता है? ज़ीरो। जब किसी नंबर को ज़ीरो से मल्टीप्लाई किया जाता है तो आंसर ज़ीरो आता है। इसी तरह बेटा नेक्स्ट आप आगे का होमवर्क में करोगे। Exercise eight point two, question first, look at the number lines carefully. Number lines को ध्यान से देखो। राइट द मिसिंग नंबर्स, और इसमें मिसिंग नंबर को लिखो। फर्स्ट, फर्स्ट देखो बेटा यहाँ स्टार्ट है zero, zero number line, number line पे देखो ज़ीरो से हम कहाँ पहुँचे हैं? टू। तो कितने, कितने स्किप करके पहुँचे हैं? टू। तो आगे टू, टू में क्या ऐड करेंगे? फोर बन जाता है, तो टू ऐड करें तो फोर बन गया। टू में टू ऐड करें फोर, और फोर में टू ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा? सिक्स, और सिक्स में टू ऐड करेंगे तो क्या बन जाता है? एट। तो यहाँ क्या फिल कर देंगे? एट। एट में टू ऐड करेंगे तो क्या आएगा? टेन। टेन, यहाँ टेन फिल कर देंगे। टेन में टू ऐड किए ट्वेल्व हो गए हमारे। ट्वेल्व में टू ऐड करेंगे फोर्टीन। ठीक है बेटा, फोर्टीन के आगे टू ऐड करेंगे तो क्या आएगा? सिक्सटीन। सिक्सटीन में टू ऐड करेंगे एटीन, एटीन में टू ऐड करेंगे ट्वेंटी। ये हमारी नंबर लाइन कंप्लीट होगी। अब इसी तरह नेक्स्ट, इसमें देखो थ्री थ्री का गैप है, ज़ीरो में थ्री प्लस करें थ्री और थ्री में थ्री प्लस करेंगे तो क्या आंसर आएगा सिक्स, सिक्स में थ्री प्लस करेंगे नाइन, नाइन में थ्री प्लस करेंगे ट्वेल्व, ट्वेल्व में थ्री प्लस करेंगे फिफ्टीन, फिफ्टीन में थ्री प्लस करेंगे एटीन, एटीन में थ्री प्लस किए ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में थ्री प्लस किए ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में थ्री प्लस किए ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन में थ्री प्लस किए थर्टी। इसी तरह नेक्स्ट बेटा आप फाइव फाइव ऐड करोगे, ठीक है बेटा, ज़ीरो में फाइव ऐड करें फाइव, फाइव में फाइव ऐड करें टेन, टेन में फाइव ऐड करें फिफ्टीन, फिफ्टीन में फाइव ऐड किए ट्वेंटी, ट्वेंटी में फाइव ऐड किए ट्वेंटी फाइव फिल कर देंगे यहाँ पर। नेक्स्ट फाइव प्लस किए थर्टी, थर्टी में फाइव प्लस किए thirty five, next five plus किए फोर्टी, फोर्टी में फाइव प्लस किए फोर्टी फाइव, नेक्स्ट क्या है प्लस फाइव किए तो फिफ्टी। इसी तरह बेटा नेक्स्ट टू लाइन आप होमवर्क में करोगे। Next question two, fill in the missing numbers. Missing numbers को फिल करो। देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, फोर, फोर के नेक्स्ट क्या है सिक्स, कितने का गैप है बेटा, फोर के आगे काउंट करो फाइव सिक्स, मतलब टू का गैप है। सिक्स के आगे काउंट करो एट तक, सेवन एट, इसमें भी टू का गैप है, तो एट के आगे नेक्स्ट क्या आ जाएगा nine ten, two two number हम ऐड करेंगे, टेन में टू ऐड करेंगे ट्वेल्व, ट्वेल्व में टू ऐड करेंगे फोर्टीन, फोर्टीन में टू ऐड करेंगे सिक्सटीन, सिक्सटीन में टू ऐड किए एटीन, ये हमारा कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन टू क्या है ये नाइन, नाइन के आगे क्या है ट्वेल्व, देखो कितने का गैप है नाइन के आगे ten eleven twelve, three, three number का, ट्वेल्व के आगे फिफ्टीन थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, इसमें भी थ्री का, तो हम फिफ्टीन के आगे थ्री ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा एटीन, ऐड करके देख लो, फिफ्टीन के आगे सिक्सटीन सेवनटीन एटीन, एटीन के आगे थ्री ऐड करेंगे तो क्या आएगा ट्वेंटी वन, इसी तरह ट्वेंटी वन के आगे थ्री ऐड करेंगे twenty four, next three add करेंगे twenty seven, next three add करें थर्टी। इसी तरह बेटा नेक्स्ट आप सम होमवर्क में करोगे। स्टूडेंट्स, आप प्रीवियस क्लास में टेबल किए हैं आपने टू टू एट, इसलिए आज आप होमवर्क में टू टू एट तक टेबल राइट और रिवाइज करोगे। और आज हम नेक्स्ट टेबल करेंगे टेबल ऑफ नाइन। देखो बेटा टेबल ऑफ नाइन, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, नाइन एट जा सेवेंटी टू, नाइन नाइन जा एट्टी वन, नाइन टेन जा ninety. Next table, table of ten. Ten one जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, टेन थ्री जा थर्टी, टेन फोर जा फोर्टी, टेन फाइव जा फिफ्टी, टेन सिक्स जा सिक्सटी, टेन सेवन जा सेवेंटी, टेन एट जा एट्टी, टेन नाइन जा नाइन्टी, टेन टेन जा hundred. Exercise eight point three. Question first, see the table and write the product. बेटा आपने प्रीवियस क्लास में डोजिंग टेबल किए थे ना बेटा, ये वही है, वो डोजिंग टेबल ही है। देखो फर्स्ट क्वेश्चन जैसे क्या लिखा हुआ है, थ्री फाइव जा, आपको पता है ना थ्री फाइव जा क्या होता है, आपको टेबल आते हैं तो आपको डोजिंग टेबल भी आते हैं बेटा। थ्री फाइव जा क्या होता है, फिफ्टीन, यहाँ क्या लिख देंगे फिफ्टीन। सेकेंड नंबर पर क्या है, फाइव फोर जा क्या होता है, फाइव फोर जा ट्वेंटी, आप यहाँ ट्वेंटी लिख देंगे। सिक्स एट जा फोर्टी एट, फोर्टी एट लिख देंगे। फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, यहाँ ट्वेंटी एट लिख देंगे। थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। ये बेटा डोजिंग टेबल है। इसी तरह टू लाइन आप बेटा होमवर्क में करोगे। ओके बेटा, thank you, have a nice day.